हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सुनील पाटीदार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं शेयर करता हूं आप लोगों के साथ कुछ हेल्थ टिप्स और साथ ही हम बात करते हैं डिसीजेज़ के बारे में और उनके सिम्टम्स के साथ कैसे डील किया जाए और होम्योपैथी किस तरह आपको मदद कर सकती है विभिन्न बीमारियों में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं melasma के बारे में, यानी कि जो हाइपर पिगमेंटेड स्पॉट्स बन जाते हैं हमारे चेहरे पर। आज हम इसी टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। और ये टॉपिक शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर से दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो पब्लिश करता हूँ या मैं लाइव सेशन में आता हूँ दोस्तों, आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच पाए और आप भी मुझे ज्वाइन कर सकें। तो दोस्तों चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक melasma यानी कि चेहरे की झाइयाँ। दोस्तों सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि ये जो melasma है या फिर जो ये हाइपर पिगमेंटेड स्पॉट्स हैं, इनका क्या मतलब है। तो दोस्तों हमारे शरीर में मेलेनिन नाम का एक पिगमेंट होता है और ये जो मेलेनिन पिगमेंट है अगर ज़्यादा हो जाए, इसकी वजह से आपको हाइपर पिगमेंटेशन यानी कि डार्क स्पॉट की समस्या आ जाती है, जो कि डार्किश या फिर ब्राउनिश कलर के हो सकते हैं। दोस्तों अगर इस मेलेनिन पिगमेंट की वजह से यदि इसकी कमी हो जाए तो उसकी वजह से स्किन क्या है, वाइट हो जाती है, जिसे हम सफ़ेद दाग या विटिलिगो कहते हैं। और वहीं अगर ये पिगमेंट ज़्यादा हो जाए तो उसको हम कहते हैं melasma. तो जब ये मेलेनिन जो है ज़्यादा होगा तो क्या होगा, स्किन का जो कलर है वो डार्क हो जाएगा, डार्क कलर के स्पॉट्स आपकी स्किन में बन जाएंगे। और ये कहाँ कहाँ बन सकते हैं, इसमें जनरली आपका चेहरा अफेक्ट होता है। चेहरे पर भी स्पेशली आपका जो फोरहेड वाला एरिया है, फिर आपकी जो चीक्स हो गए, गालों का जो एरिया है, ब्रिज ऑफ the nose यानी कि ब्रिज ऑफ the nose और चिन, फोरहेड और कभी-कभी हाथों पे भी ये स्पॉट्स बन सकते हैं। बट मेनली आपके ये बनते हैं आपके चेहरे पे, जो कि चेहरा आपका अफेक्ट होता है। और हम जानते हैं इसके कारण क्या हो सकते हैं। बॉडी में दो, दोस्तों जब हार्मोनल चेंजेस होते हैं उस वजह से ऐसा हो सकता है। प्रेगनेंसी में इस तरह के हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिसकी वजह से प्रेगनेंसी में melasma होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, जिसे हम क्लोज्मा कहते हैं। हाइपर पिगमेंटेड स्पॉट्स बन जाते हैं और कई बार ये बन जाते हैं मीनोपॉज एज में जब फीमेल्स होती हैं, मीनोपॉज के टाइम पे उनको ये परेशानियां बढ़ जाती हैं। अगर आप हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी ले रहे हैं, एचआरटी थेरेपी आपकी चल रही है, तो उस केस में भी हम देखते हैं कि ये जो स्पॉट्स हैं ये बन सकते हैं। तो ये कुछ मेन मेन रीज़न होते हैं जिसकी वजह से आपको ये हो सकता है। इसके साथ में अगर आपको बहुत ज़्यादा सनलाइट का एक्सपोजर हो रहा है, यानी कि यूवी अल्ट्रावायलेट रेस के आप एक्सपोजर में ज़्यादा हो रहे हैं, आ रहे हैं, तो जो है कि इस कंडीशन में भी ये स्पॉट्स बन सकते हैं। स्ट्रेस की वजह से भी ये चीज़ें बढ़ सकती हैं, थोड़ा सा जेनेटिक और थोड़ा सा यदि फैमिली हिस्ट्री यदि आपकी है तो ये सारे कारण बनते हैं दोस्तों आपके हाइपर पिगमेंटेड स्पॉट्स बनने के, यानी कि melasma के। अब हम बात करते हैं कौन सा लोकेशन आपका अफेक्ट होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपके चिक्स वाला एरिया हो गया, नोज़ का एरिया हो गया, फोरहेड का हो गया, आपके हाथों पर भी ये दोस्तों अफेक्ट कर सकता है। तो अगर आपको melasma की प्रॉब्लम है तो क्या चीज़ है जो आपको मदद कर सकती है? दोस्तों होम्योपैथी में कई सारी ऐसी अच्छी दवाइयाँ हैं जो कि बहुत इफ़ेक्टिव होती हैं melasma के लिए। तो दवाइयाँ बताने से पहले थोड़े से हम जनरल मेजर्स के बारे में भी बात कर लेते हैं कि हमें क्या करना चाहिए यदि आपको चेहरे पे झाइयाँ बन रही हैं। तो ऐसे स्पॉट्स यदि आपको बन रहे हैं तो सबसे पहले हमें थोड़ा सा लाइफ स्टाइल को थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत है। बहुत ज़्यादा यदि आप सनलाइट में एक्सपोज़र आपका रहता है तो जब भी आप बाहर जाते हैं यूवी लाइट का एक्सपोज़र बहुत ज़्यादा होता है, तो थोड़ा सा आपको चेहरे को कवर करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि जो हार्मफुल रेज़ हैं वो आपके चेहरे को अफेक्ट ना कर सके। दूसरी यहाँ पे एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, वो है पानी। पानी आपको अच्छे से पीना है। पानी यदि आप ज़्यादा पीते हैं, आप हाइड्रेटेड रहते हैं तो ऐसी परेशानियाँ को डील करने में आपको मदद मिलती है। स्ट्रेस को आप कम कर सकते हैं, एंजाइटी को आप कम कर सकते हैं और वो आप कर सकते हैं योगा से, मेडिटेशन की सहायता से। और जो नींद है वो भी आपकी प्रॉपर होनी चाहिए। जब आप नींद पूरी ले रहे होते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है, नींद नहीं लेते हैं तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, आंखों के नीचे डार्क सर्कल बन सकते हैं, ऐसी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। दोस्तों आपको hyper pigmentation, freckles, melasma, chloasma, इनको हम अलग अलग नाम से जानते हैं। जैसे कि ये सारी समस्याएं आपको हो सकती हैं यदि आप अपनी ये चीज़ों का ध्यान नहीं रखते हैं। दोस्तों इसके डिफरेंट नाम होते हैं जो अभी मैंने आपको बताया। अब हम बात कर लेते हैं कि ऐसी कौन सी वेरी इफेक्टिव homeopathic medicine है जो आपको इससे मदद कर सकती है। दोस्तों होम्योपैथिक दवाइयों की पोटेंसी क्या रहेगी, इनका डोज क्या रहेगा, कब आपको इसको रिपीट करना है, ये सब आपको इस वीडियो के माध्यम से अभी मैं बताने वाला हूँ। दोस्तों किसी भी मेडिकल कंडीशन के लिए अगर आप homeopathic medicine, homeopathic treatment चाहते हैं तो आप मुझसे अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। सारी डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जा रही है। आज मैं आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव मेडिसिन बताने वाला हूँ, आप इनको यूज़ करें, आपको बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ लगाने की मेडिसिन से मैं आपको शुरुआत करता हूँ। और आपको लगाने के लिए सबसे पहली दवाई यूज़ करनी है berberis aquifolium का मदर टिंचर। आप थोड़े से रोज़ वाटर में इसको मिक्स करके अपने पास रख सकते हैं। आप इसे मॉइस्चराइज़र के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, लगा सकते हैं। आपको क्या करना होगा, आपको इक्वल क्वांटिटी में आपको मिक्स करके रख लेना है। यदि आपने 15 एम एल जो है berberis aquifolium लिया तो 15 एम एल आपको सेम अमाउंट में रोज़ वाटर ले लेना है, यानी कि आपको गुलाब जल उसमें मिक्स कर लेना है, अपने पास रख लेना है। सुबह और शाम को एटलीस्ट दो बार, यदि आप इसे तीन टाइम कर पाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो कॉटन की सहायता से, रुई की सहायता से आपको इस लिक्विड को पूरे चेहरे पे आपको अप्लाई करना है। जहाँ जहाँ स्पॉट्स हैं आप पूरे चेहरे पर भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों berberis aquifolium हाइपर पिगमेंटेशन के लिए और उसको लाइटन करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहता है।
आपके जो डार्क पिगमेंट को ये डाउन करता है। और दूसरी हमारी एक मेडिसिन है मार्गो क्रीम। तो मार्गो क्रीम आपको दोस्तों यूज़ करनी है, रात में सोने से पहले आपको एक ही बार अप्लाई करना है दोस्तों। तो ये रही दोस्तों दो दवाइयाँ जो कि लगाने के बारे में थी। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि यदि आपको प्रेगनेंसी के दौरान melasma की दिक्कत हो रही है तो आप कौन सी मेडिसिन यूज़ करेंगे। तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी यदि आपको melasma है, जो कि वैसे बहुत कॉमनली देखा भी जाता है, तो उसमें आपको कोलोफाइलम थर्टी यूज़ करनी है, दो दो बूंद दिन में तीन बार डायरेक्टली ऑन टंग, दो बूंद सुबह, दो दोपहर को, दो रात को, यदि आपको प्रेगनेंसी के दौरान melasma हो रहा है। दोस्तों चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट मेडिसिन की। नेक्स्ट homeopathic medicine है हमारी और जो कि बहुत यूज़फुल है झाइयों और melasma के केस में, वह है सीपिया थर्टी। मीनोपॉज में जो महिलाएं होती हैं, मीनोपॉज के टाइम पे जब ये प्रॉब्लम होती है जिससे कि उनको झाइयाँ वगैरह उनके चेहरे पे बन जाती हैं, उस केस में आपको यूज़ करनी है सीपिया थर्टी और लेकेसिस थर्टी। ये दो मेडिसिन है जो कि इस केस में यूज़ की जाती हैं। अगर मीनोपॉज के टाइम पे आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप इनकी थर्टी पोटेंसी को सुबह और रात को दो दो बूंद ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है सल्फर सिक्स। ये बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है जो कि स्किन प्रॉब्लम के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है। सल्फर में हम क्या देखते हैं झाइयों के केस में कि बहुत ज़्यादा खारिश होती है, जलन महसूस होती है, गर्मियों में तकलीफ बढ़ जाती है। साथ में अगर आपको कोई स्किन में प्रॉब्लम हुई है और आपने कई तरह के काफ़ी तरीके की आपने क्रीम वगैरह एक्सटर्नल एप्लीकेशन का यूज़ किया है और आपकी बीमारी अब पुरानी हो गई है, क्रॉनिक हो गई, लॉन्ग लास्टिंग हो गई है, उस केस में बहुत अच्छा काम करती है सल्फर सिक्स। सिक्स पोटेंसी में यूज़ करना है, दो दो बूंद दिन में तीन बार डायरेक्टली ऑन टंग। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है पल्सेटिला थर्टी। और पल्सेटिला में हम क्या देखते हैं कि ये जो झाइयों की प्रॉब्लम है, melasma की प्रॉब्लम है, वो यदि आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल यदि आपकी डिस्टर्ब है तो उससे रिलेटेड ये काम करती है। यदि आपके मेंसेस स्कैंटी हैं, कम आ रहे हैं, डिलेड आ रहे हैं, ब्लड फ्लो भी कम रहता है, चाहे वो पीसीओडी की वजह से हो या कोई हार्मोनल चेंजेस की वजह से हो, मेंस्ट्रुअल साइकिल आपकी डिस्टर्ब है, कम आ रही है, तो उस केस में यदि melasma की प्रॉब्लम हो रही है, पल्सेटिला थर्टी बहुत उपयोगी है, दो दो बूंद दिन में तीन बार। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है थूजा थर्टी। और थूजा में हम क्या देखते हैं कि ये जो स्किन है हमारी वो डर्टी सी लगती है, अपने बहुत खुरदुरी हो जाती है, स्किन सॉफ्ट नहीं रहती है, स्मूथ नहीं रहती है और बन जाते हैं ब्राउनिश स्पॉट्स जो कि आपकी कई बार हाथों पे भी बन जाते हैं, कंधे पे बन जाते हैं, तब थूजा बहुत अच्छा काम करती है। हार्मोनल चेंजेस की वजह से जब ये होता है तब भी अच्छा काम करती है। डोज वही रहेगा, दो दो बूंद दिन में तीन बार। नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है कैडमियम सल्फ। और इसमें हम क्या देखते हैं, अगर सनलाइट के ज़्यादा एक्सपोजर, ओवर एक्सपोजर के कारण आपको यदि ये प्रॉब्लम हो रही है, यूवी लाइट से आप बहुत ज़्यादा एक्सपोजर आपका हो रहा है, उस केस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल दवाई है कैडमियम सल्फ थर्टी। दोस्तों ये कुछ मेडिसिन थी झाइयों के बारे में। अगर आप इन दवाइयों को यूज़ करने से पहले अपने होम्योपैथिक फिजिशियन से ज़रूर से परामर्श एक बार ले लें दोस्तों। और मैं उम्मीद करता हूं कि अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है melasma के बारे में, आप लोगों ने इस वीडियो को ज़रूर से पसंद किया है। और जल्दी से इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए, शेयर कर लीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स सब लोगों के साथ, ताकि बाकी लोग भी इस इन्फॉर्मेशन का बेनिफिट उठा सकें। और आगे अभी तक आपने मेरा चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया हुआ है तो दोस्तों जल्दी से सब्सक्राइब की बटन को प्रेस कर दीजिए, बेल आइकन की बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आप अपडेटेड रहें जैसे ही मैं कोई वीडियो लेके आता रहता हूँ और कोई लाइव सेशन में आता हूँ। दोस्तों हमेशा की तरह अब मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much. धन्यवाद।